तो आज कोट का ओडर आया कि यहां की PC खतम हुई है तो वहां पे रिमांड में आदिल को धारा 376 में लेकर गया है बहुत सारी 420 बहुत सारे 4-5 केस है मैसूर से जो वहां से भागके यहां मंबई में आ गये थे शादी से पहले मुझे सब कुछ पता ही नहीं था कोई भी औरत कोई भी इनसान जान मुझके कभी भी कुवे में नहीं गिरता अपनी जिन्दकी खराब नहीं करता आज मेरी जिन्दकी खराब हो गई और मुझे इतने खरीब से मेरी सिर्फ ये एक फ्रेंड है मेरी इतने जाना है इतने करीब से कि आप दुनिया देश को मैं अपनी जरनी बता नहीं सकती हूँ कि ये आठ मैने मैंने क्या गुजारे हैं सब कहते हैं ओ माई गॉड राकी सावन तुम्हे बोडी गाड की क्या जरू होते ओ माई गॉड राकी सावन तुम इतनी स्ट्रॉंग हो end of the day मैं हूँ मैं हूँ strong फिल्मों में बहार लेकिन जहां मेरे शादी का मामला आया जहां मेरा थोड़ा सा माइक नीचे रखेंगे जहां मेरा शादी का मामला आया जहां मेरा problem आया शैतान ने पूरा मेरे जिन्दगी की वाट लगा दी पूरी जिन्दगी की, ना सोच पारी हूँ, ना उट पारी हूँ, ना कुछ कर पारी हूँ जिन्दगी की पट्रिये, शादी हुई थी इतनी खुश थी मैं ऐसा लगा था, कि अब मेरी शादी हो गई, मेरा पती है मेरा बच्चा हो जाएगा पहला रमजान में रोजे रखूंगी उम्रा जाओंगी, मेरा पती, मेरा बच्चा मेरा संसार लेकिन जिन्दगी को पताने क्या हो मन्जूरे प्यार बार बार नहीं होता बार बार प्यार नहीं होता बार बार गर नहीं बसता और तूड जाती है मैं तूड गई सूजनी रहा मुझे कुछ भी आज मैंने उनको कोट में देखा आदिल को मुझे आटिटूड दिखा रहे थे कहते है के हाड जिल में अब मैं बहुत बड़े-बड़े डॉनों से मिला हूँ क्या आप सोचलो आपको क्या करना है और बहुते हैं अ है वद्धम की था मैंने मेरे डुट को बोला एडो के बोला मैने बहुते हैं ग्या करेंगा हूँ जिन से मिला है तो वो भी तो अंदर ही है ना बाहर तो नहीं है ना और मुझे बोला कि एक बार भी नहीं बोला मैं उदर जाऊंगा मैं कभी नहीं करूँगा कभी नहीं मारूँगा राखी ने बहुत कोशिश की थी बहुत कोशिश की, अपना घर बचाने की, बहुत जादा कोशिश की और आज देखो कहां से कहां आ गए काफी टाइम बात की मैंने, बहुत बार समझाया इन्होंने तो समझाया था उसे, अपना घर बरबाद मत करो एक लड़की के लिए, पुछो बहुत बहुत मैंने आधिरी के हाथ जोड़े मिननते की है कि अपना घर खराब मत करो, राखी को मत छोड़ो, राखी के साथ रहो, अपना घर सब कुछ होता है, अपना करियर, लाइज करो, बड़ उन्होंने मेरी एक ना सुनी, और आज सब कुछ उल्टा हो गया, सब कुछ, आज भी इनकी हालत देखो कौन चाहता था जो लड़की अपना घर बसाने के लिए गनिकली थी कौन चाहता था के ऐसा हो जाए जो लड़की एक बेबी प्लान करना चाहती थी आज उसकी हालत देखे आप तब कुछ खराफ कर दिया आज बया इनकी हालत देखो आज जा हम शर्चाह ठीजी अब इन अब करिये दो चाहता रिदा इन तो में आपि लेसके हम हमें नहीं लेना है हमें और किसी को स्टार नहीं बनाना है हमें और किसी को पब्लिसिटी नहीं देनी है उसको भी समझाया था लोग दूसरे के पेट पे पेर रखके आगे जाते हैं कामदंदा करने के लिए करियर बनाने के लिए वो लड़की तो इसका घर संसार तोड़ के आगे बढ़ गई है किस तरीके से बढ़ेंगे आगे है क्या इनको सक्सेस मिलेगी मेरा दिल दुखा के क्या मिला मेरा घर कराब करके पैसा तो आज नहीं तो कल मिल जाता लेकिन मार पीट दस लडकियों के साथ वो मेरे नजरों के सामने गए तो भी बने माफ कर दिया कोई लड़की नहीं माफ कर सकती आज की तारीक में एंड तक वो उस लड़की के साथ तब तक मैं मेरा अदिल को बोलती रही जान जान वापस आजाओ जान जिस दिन मम्मी का क्रिया करम हो रहा था उस दिन भी बात किये राखीने के मत करो आप सबने देखा था उस दिन आदिल था आमारे साथ में नहीं थे ना उस दिन भी बोला है क्या मत आ गया अब आपको होफला रखना है बहुत समझाया था बहुत समझाया था बहुत समझाया था वो चाहते तो कोट में लिकर दे सकते थे जज्जमेंट जज को के मुझे माफ करो मैं कभी अपनी बीवी पर हाथ नहीं उठाओंगा क्योंकि मुझे मेरी सेक्योरिटी चाहिए ना सकते थे कि अगर यह ऐसा सब हो जाता तो मैं भी पागल थोड़ी हूं कि यूनों मैं भी सूचती नहीं एक बार कि आपको अदिल ने एक टॉन किया या भूंकी भारा भी आपको कुछ बोला क्या पुलिस से दर्खास्त करेंगे अपने सेक्योरिटी के भी हाँ उन्होंने कहा कि इससे बुरा क्या हो सकता है मैं जेल गया अथरोड इतना गंदा जेल वहां पर मैंने बरतन मांजी लोगों के लिए चाय बनाई लोगों के पैर दबाए बहुत सारी चीज़ा उन्होंने वह अथरोड जिल में बहुत मारते पिटते भी है ऐसे केसों में तो और बोले कि इससे बुरा मेरे साथ क्या हो सकता है लेकिन मैं आऊंगा फिर तुमारा क्या होगा मैंने का तो क्या इससे प्यार किया होता है तुमने एक परसंड भी प्यार किया होता मुझसे मेरे पास ऐसे ओडियो वीडियो है जो मैं नहीं दिखा सकती मेडिया को शादी के बाद वो इरानी लड़की को तुमने सुना ना बिलकुल यह तो मैं अभी सुन रही हूँ मुझे पहले नहीं मालूम था वरना यह आज जो दिन है वह बहुत पहले हो जाता लड़कियों के लिए ज्वेलरी खरीदना सब कुछ है उसके मेरे पैसो से उसके लिए ज्वेलरी खरीदना उसको खुश कर रहा है बहुत सारी चीज़े हैं मेरी ज्वेलरी मेरी मा की ज्वेलरी किसको दिये वो अभी तक नहीं पता इस सबसे ज़ादा पीडित मैं हूँ जेल में तो एक बार इंसान कहता है कि सजाकाट लेता है मैंने भी उतनी ही सजाकाटी जितने में बाहार हूँ एक दिन भी शांती में घ़र भी नहीं जा रही हूँ मैं शांती से मैं बाहर ही बाहर बतक रही हूँ यह बात बिल्कुल सच है, सबको लगता होगा कि राखी मज़े से बिल्कुल भी ने, जितनी सजा आदिल अंदर काट रहे हैं, उतनी ही दुगनी सजा बाहर ये काट रहे हैं, ना खाना खाते हैं, ना सोते हैं, ना घर जाते हैं, ना इनका मन लगता है घर जाने का, जितना हो जो वक्त लगेगा तैंक यू